कि अब दिसकर्स कर रहे थे क्लास 11 का चप्र नूमबर 12 के बारे में जिसके एक साथ 12 भी है अपने डिसकर्स करेंगे तो सबसे पहले इंट्रॉडेक्शन के बारे में देखी स्टार्ट करते हैं आपकी जो हैडिंग है वह है पर्मुटेशन होता क्या है देख देखें अनुछ आपको नंबर गिवन मालिजिये कुछ नंबर गिवन है One तो थी फ्रे हें Tot इन में से मैंने मुझे त्री डीजित का नमबर बनाना है कितने नमबर का त्री डीजित का नमबर बनाना है तो इनकी जो अरेंजमेंट होंगे वह कितने होंगे जिसमें रिपीटेशन इस नौट अलाव जाए रिपीट नहीं होना चाहिए जिसे त्री डीजित का नमबर बना है एक माली जी आगे बच्छा कितना सेवन फिर एक आगे बच्छा कितना सिस तो तीन डिजिट का जो नंबर टोटल बनेगा इनका में मुल्टिप्लाई कर दूँगा तो यह वह जाएगी तो टोटल नंबर है कितने आपके एट है इनी को अपन एन से रिपरजेंट करेंगे अभी इन एन में से कितने नंबर का अपन डिजिट बना रहे हैं थ्री डिजिट यानि थ्री नंबर का डिजिट अपन थ्री डिजिट का एक नंबर बना रहे है ठीक है तो आर की वेल्व यहां पर कितनी रहने पड़ेगी थ पी करेंगे एट फेक्टोरियल अपॉन में इसका फोर्मला आएगा इन दोनों का माइनस इसको सोल करूंगा तो आपकी यह वैलिवा जड़ी तो परिमेटेसिन में आपको मैंड में यह रखना है कि टोटल तिंग्स में से एक टाइम आपको आर यानि टोटल तिंग्स कितनी आपकी एन है इसमें आपको एटे टाइम कितने पुटप करने हैं आर पुटप करने हैं यह किसमें फाइंड आउट करता है पर परिमेटेस को फाइंड आउट करते हैं यहानि यह किसको रिपर्जेंट करेंगा यहां से जो वेर्व आएगी वो किया है कि टोटल अरेंजमे और इसको दूसरे वर्ड में इसको रिपर्जेंट कर सकते हैं कि एन फेक्टोरियल यहां पर इसको रिपर्जेंट कर सकते हैं यह फॉर्मुला आपको मैंड में रखना है और अपन इसमें यह इसकी वेल्यू के से इसको कमें इसके आपकी आपको मात्यों क्रेंगे स्वेक्क्तोरियल नॉटेशन तो देखो नेक्स टैडिम की कि और भी आरतिम आखकी कि मायलिजी कोई वेल्यू है एन इसका इस्प्रुस्टोरियल नॉटेशन कॢूंकि कर सकते हैं या है में इसको ऐसे भी कर सकता हूँ, यह क्या आपका n factorial अब यह value आएगी कितनी, कि इसकी तो n factorial यह होता कितना है, 1 से लेके n तक का product क्या कलाता है, n factorial कलाता है, कि जितने भी nature number है, उन सब का में product कर दू, वो क्या कलाएगा आपका n factorial, this is 4 example, n into n-1 into, इसको expand जरें तो एंग माइनस टू इंटू एंग माइनस ट्री इंटू यह चलता जाएगा था जाएगा थे इंटू टू इंटू लास्ट बन तक जाएगा यह कि इसी को मैं यह सकता हूं कोई ले लो फाइड आउट करनी है तो कितनी वेली आएगी फाइफ इंटू फॉर इंटू थ्री इंटू तो इंटू वन यह जी ठीक है इस फाइड वेली आगे माले जी कि मुझे यहीं तक ही की ओक्ैक्ना है यहीं तरह इसके आगे क्या लगा दो इसको इनके वारे मैं डिसक्स करना सिरी एक पर एक value आपको mind में ये रखनी है कि n, p, n इसकी value कितनी आएगी n factorial आएगी कैसे आएगी इसको मैं solve करूँ तो n factorial upon में इन दोनों का minus कितना 0 factorial अब यहाँ पर important चीज़ी है कि 0 factorial को आपको mind में रखने है कितनी value आएगी इसकी 1 value होगी ठीक है ना तो एक तो यह आपको mind में रखना है और second दूसरी में बात करूँ n, c, 0 की तो इसकी value कितनी आएगी 1, i, p है भई n, p, 0 इसकी value कि आएगी n factorial upon में इन दोनों का minus 0 n minus 0 factor solve करेंगे तो यह दोनों आपस में cancel n minus 0 कितना n factorial को में n factorial से cancel out करो तो आपकी value कितनी आजाएगी 1 आजाएगी ऐसे अपन इस question को question के अंदर use करेंगे इन value का इसमें important चीज़ी आई है कि 0 factorial को अपन क्या ले सकते है 1 लिख सकते है इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ यह ठीकर ना, मैं यह use करूँगा इसमें ध्याँ रखना factorial के लिए अब करते हैं छोड़ी question दिये हैं आपको इससे पहले अपन fundamental theorem अपन डिसकूस की थी उसी के अंदर एक box method मैं ने use किया था अब permutation के अंदर भी question आएंगे वो आएंगी कौन से में तो आज सी के अंदर आएंगे यहां रखना उसमें अपन प्रेंडेसन के अंदर box method का भी यूज़ करेंगे और NPR का भी यूज़ करेंगे N क्या है यहां पे total number of यह जो things है वो है R क्या है कि आप कितने नमर का arrangement कर रहे हो वो है at a time ठीक है न और एक चीज़ और आपको माइड़ में रखनी है कि इस N की value हमेंशा belong करेंगी किसमे capital N किसमे belong करेंगी capital N ठीक है तो यह थाब का और ठीक है और R की value भी आपको माइड़ में यह रखनी है कि इस R की value या तो N के equal हो सकती है या फिर इस R की value n से कम होसकती है इस n से कभी भी ज्यादा नहीं हो सकती है क्यों क्यूंकि आपके पास Але इन है तो 9 ंवर कैसे से कर सकते हो जूज कैसे कर सकते हो आ नाइन नवर थो 9 9 ढार आपका 9 डीजिट का असमर वो के से बना सकते हैं तो यह द्यां Pom squishy value लेस्टेन इक्वल टू एन होती है यह जानगा ठीक है ना एक लिए और यह माइंड करते हैं अपने क्योंस को देखिए क्योंस में क्या गिवन है आप वीडियो को पोज करके इसको नोराउं कर लेना इसका यूज करेंगे अब सेक्टोरियल और आगे अपन कितना अपन डिसक करेंगे वह आप शीख जाओगे कोई दिख्कत नहीं है करते हैं डिसकस वेसें सी आर्टी का कंप्लीट चेप्टर अप्लोड है प्रमुटेशन गोमीनेशन उसमें जो एक्ससाइज में तो थोड़ आपको बता देता हूं उसमें जो एक्ससाइज है 5.7.1 इसका इंट्रो इंट्रो वीडियो देख लेना आप इंट्रो वीडियो वह तो प्रमुटेशन के अंदर जो बॉक्स मेतब में ने ट्वल एक अंदर डिस्कस किया उसके लिए फिर 7.2 की अंदर फैक्टोरियल से समझनी जो भी हाप्टी प्रोब्लम वोस हो जाएगी ठीक है और उसके में जाएगा आपको कॉंबिनेशन का इंट्रो मां पे अपलोड है ठीक है वह आप देख लेगा ठीक है थोड़ा थोड़ा देख लेना एंसी आर्टी 11 क्लास चेप्टर नमबर 7 कि आपको डिस्कूंब उसके अंदर लिंक वीडिया आप चेक कर लेना और डिस्कस करते हैं क क्यों से नमबर फर्स से देखो देखिए क्यों से नमबर फर्स्ट की में बात करूं तो फर्स्ट में क्या गिवन है आपको देखिए फर्स्ट में गिवन आपको की इवेलिएट 4 fекторio अपॉन में 2 fекторio इंटू 2 fекторio इसको सोल गड़ना और फिर 4 f выпол को एक्सपैंड करतो हां तर थे थे निचे 2 गिवन तो 2 तक एक्सपैंड करना थे तो 4 f factor 3 इंटू 2 तो फेक्टरियल क्योंकि निचे एक सब्सक्राइब करते हैं इंटो में कितना है तो निख सकते हैं इतना यह वाली वेलिव तो इसको इसको कैंसल और तो तो टो इंटो थी इन इसको इसे सिंपल है कर सकते हैं तो इसको नमर शेकेंड का फर्स्ट गिविएंग डवीनिंग एंड वेल्यों सेमल इन फॉलविंग फॉलविंग आपको फाइंड आउट करना है फाइफ पी तो यानि फाइफ एक्टोरियल अपॉन में इन दोनों का माइनस कितना फ्रीफ यह सिद्धा इसको में एक्स्पेंड करूं तो फाइफ को अच्पेंड गरों फ्रीफ तो फॉर इंटू फाइफ इंटू फॉर इंटू थ्री फैक्टोरियल अपॉन में इस वाली वेर्यू इस वेर्यू से कैंसल इल्ग हो यहां पर फोर्मुला में यूज कर रहा हूं यह कि n P R N factorial upon में N minus R factorial इन दोनों का minus अब इन दोनों का calculate करोगे तो value आगई आपकी 20 इसका second देखो second में आपको given है 7P3 इसको मैं solve गरो तो 7 factorial upon में दोनों का minus कितना 4 factorial इसको मैं solve गरो तो 7 into 6 into 5 into 4 factorial upon में 4 factorial ये माले value इससे cancel out इन दोनों का multiply कितना 30 30 को मैं 7 से multiply कर दो तो value आगई 210 कितने value आगई 210 आगई third के अदर में discuss करें तो value आपकी 10 factorial नहीं 10P 4 ये value इसको मैं solve करोँ तो 10 factorial 10 और 4 का minus कर दो तो 6 factorial इसको expand करों तो 10 into 9 into 8 into 7 into ये 6 तो 6 नीचे तो 6 factorial देखी करना है और ये 6 factorial आपस में cancel out होगा तो value आगई इन सब का multiply देखो ये कितना आपका फिफ्टी सिक्स तो में नाइन से मंटिक्ला ये गर दो तो नो शीक चोवन नो पांट 45 45 45 पांट पच्चास और एक दस वाला जीरो कितना फाइफ थाउजन फोट्टी ये आप्टांस राज़गर देखें तो करते हैं डिसक्स नेक्स क्योशन क्यो आपको त्री में गिवन है कि फाइंड एंड इस एंड पी टू इक्वल टू थर्टी ये गिवन इसको फाइंड आउट करना है तो देखो सबसे पहले तो इसको सुबल करो एंड फेक्टोरिल अपॉन में इसको क्या एंड माइनस फ्यक्टोरियल दोनों का माइनस रीट अब इस एड को यहां तके कर ना है तो यहां ते करना खंव लूए अच्वाइझ को यहां तके गस्पेंड गाला दो ऑर यह एंड वाइनस वाइड वैल इस्ते के दाए तो यानि तो वेल्व आपको मिली है वो एन इंटो एन माइनस वन मिली है अब इस 30 यह से दो मैंडिबल आपको फैंड आउट करने तो कॉंड़ीन कोंड़ी को एस तो आइन हो जाएगा और एक एन माइनस वन हो जाएगा तो 6 में से 1 को आप माइनस करोगे तो 5 हो जाएगा तो n की वेल्व तो कितनी हो गई यहां पर 6 हो गई n-1 की वेल्व कितनी हो गई 5 हो गई तो आपको n find out करना था या फिर आप यहां से quadratic equation बनाके भी find out कर सकते हो एक ही बात है तो यहां पर value आपकी n equal to 6 हो जाएगा करते हैं डिसकस नेक्स प्यूसन क्योस नंबर फॉर्थ के बारे में ताब वीडियो को पोज़ करके इसको नोड़ाम कर लेजी क्योस नंबर फॉर्थ देखा क्योस नंबर फॉर्थ में आपको गिवन है यह एक पी एक टू नाइन रेषियो वके इन वेल्थ आपको उड़ तो इस रेषियो को इसको इससे डिवाइड करना थो मैं फॉर्मिट फॉर्मिल आप्लाई करके फॉर्मिट बना रहा है इसका देखना जान से कि n factorial upon में इन दोनों का minus n minus 4 factorial upon ये n minus 1 factorial upon इन दोनों का minus कर दूँ तो n minus 1 minus 3 factorial ये value आगई और equal to में कितना है 9 upon में 1 अब देखो उल्टा करके मैं इसको multiply करूँ तो n को n minus 1 तक expand कर दो तो n into n minus 1 factorial upon में n minus 4 factorial into ये उल्टा होके multiply होगा तो n minus minus 1 minus 3 कितना minus 4 factorial upon में value कितनी आएगी n into n minus 1 factorial equal to 9 upon में 1 ये वाली value इससे cancel out ये वाली value इससे cancel out यहाँ पर value मिलेगी आपको n और इधर 9 को 1 से divide करोगे तो नाई ना जायता है ऐसे आप इसको find out कर सकते हैं अब आप वीडियो को पोज करके इसको no down कर लिजी और discuss करते हैं इसका next question question number आपका fourth के बारे में तो देखिए fourth fifth के बारे में किते हैं इसको रप कर लेता हूं में इसको रप कर लेता हूं में एक बार question number fifth आपको given है देखिए दान से इस में यह गिवन आपको कि 2N P N plus 1 ratio 2N minus 2 P N equal to 56 ratio 3 यह value आपको given है इसका solution आपको find out करना है M की value find out करना है तो देखिए सबसे पहरे इसको मैं expand करके लिखूं फोरूम में value put करके लिखूं तो आपकी value आएगी 2N factorial upon इन दोनों का minus तो 2N minus इसको minus से multiply कर दो तो n minus 1 यह value आपकी यहां से आज़ेगी upon में ratio है तो इसके upon में यह आएगा 2N minus 2 factorial upon में इन दोनों का minus 2N minus 2 minus n यह value इसकी आज़ेगी equal to में value आपको given है 56 upon में 3 अब इसको उल्टा करके multiply कर दो और इसको 2 तर expand कर दो तो क्या value है कि 2N into 2N minus 1 into 2N minus 2 factorial यह value आगे अपकों में यह वाली value है तो 2N minus n कितना आपका? N minus 1 factorial और इसको में उल्टा करके multiply करूँ तो 2N minus n कितना? N minus 2 factorial upon में value आगे 2N minus 2 factorial equal to 56 upon में 3 यह value दीचे अब यह वाली value और यह वाली value तो cancel out इसको में expand कर दो n minus 2 तर तक कि value आएगी 2N into n minus 1 2N ठीक है? 2N minus 1 upon इसको expand करो n minus 1 into में n minus 2 into में n minus 2 इन 2 में यह वाली value किया आपकी? n minus 2 factorial equal to 56 upon में 3 यह वाली value इस value से cancel out यह 3 तो इदर multiply और यह 2 इदर multiply यदि मैं इस 3 को इसके साथ multiply करवा दूँ तो 6N into 2N minus 1 equal to 56N minus 1 के साथ multiply होगा तो 56N minus 56 हो गया इसको मैं अदर multiply करवा दूँ तो आपकी value आजाएगी 12N square और फिर आजाएगी value minus का 6N और यह वाली value दर आएगी तो minus का 56N ठीक है? और यह प्लस का 56 equal to 0 यह value आगी है ठीक है? अब देखो यह 56 अगी है equal to 0 अब इसकी को मैं लिख सकता हूँ 12N square minus इसमें से इसको मैं minus करदूँ तो आपकी value आगी 8 होगा? तो 8 होगे कितना? 62N minus 56 equal to 0 पूरी equation को 2 से में divide गर दूँ तो आपकी value आजाएगी 6N square minus 31N plus 2 से divide गर दूँ इसको मैं तापकी value आएगी 2 और यह 28 equal to 0 तो आपको दूख quadratic equation मिली है वो 6N square minus का 31N plus का 28 equal to 0 यह value मिली है अब आपको product तो find out करना है 28 into 6 तो देखो value कितनी आगी? इसको मैं इसके साथ multiply कर दूँ ठीक है ना? या फिर रहन दो और जो sum है sum find out करना आपको minus का 31 तो एसकी तो वह value कौन सी है? minus का 24 और 7 इन दोनों का multiply करोगे और दोनों का multiply करोगे यह 24 और यह minus का 7 minus 7 minus का 24 और minus 7 को आप multiply करोगे तो 28 into 64 में आ जाएगा और 8 करोगे तोनों को तो minus 31 आ जाएगा चेक कर देना आपको तो यह 6 N square minus का 24 N minus का 7 N plus का 28 equal to 0 यहां से मैं common निकाल दूँ 6 N को तो value आएगी N minus 4 और यहां से minus 7 को common निकाल दूँ तो N minus 4 equal to 0 N minus 4 common आएगा तो remaining value 6 minus 7 equal to 0 इसको मैं 0 की equal put कर दो तो आपकी value आएगी N equal to 4 और इसको मैं 0 की equal put कर दो तो N की value आएगी 7 upon में 6 यह वाला case तो possible नहीं है क्योंकि N की value not belongs to capital N और यह N belongs to capital जो possible value कौन से होगी N equal to 4 आपका इस question का answer हो जाएगा करते हैं करते हैं डिसक्स नेक्स क्योशन नमबर तो देखिए 6 आप नोडाउन कर लो इसको और question नमबर 6 में रहो कि इसमें थोड़ी थोड़ी आपको लिखने इसमें तो कुछ थोड़ी नहीं है जिसे फर्स्ट अक्सेसाइज ते उसमें थोड़ी थी ट्वल्स से में थोड़ी आएगी उसको आप खुड़ी से इसके एंग्वेज में लिख देना और डिसकस करता हैं question number 6 ते एंगर तो नमबर 6 में आपको गिवन है कि 2N प्लस 1 PN-1 रेसियो 2N-1 PN इक्वल टू 3 रेसियो 5 यह विल आपको गिवन है 2N-1 PN-1 रेसियो 2N-1 PN-3 रेसियो 5 N की value find out करनी है तो देखो N की value find out करों तो अपन जानते हैं कि 2N प्लस 1 इसका sectorial upon में इन दोनों का minus तो 2N प्लस 1 इसको माइनस से multiply करों तो minus N और प्लस का 1 यह value आप और इस पर क्या लगा दो मैं sectorial लगा देता हूँ अपन में value यह आएगी 2N-1 sectorial और इस में से इसको minus कर दो तो 2N-1 और इसका sectorial equal to में value आएगी 3 upon में 5 अब देखो उल्टा करके मैं इसको multiply करवा दूँ तो 2N प्लस 1 sectorial upon में value आपके आएगी 2N में से इन जाएगा तो value आएगी 1 प्लस 1 कितना आपका प्लस 2 sectorial ठीक है ठीक है उसके बाद में इसको में उल्टा करके multiply कर दो तो यह उपर और 2N में से minus होगा तो n-1 n-1 factorial upon में 2n-1 factorial equal to में value आपके 3 upon में 5 अब इसको सोल गटते हैं देखो यदि मैं इसको expand करूं एक-एक कम करता जाओं तो यह value इसमें आजाएगी ना इसको मैं expand कर दो 2N प्लस 1 into में 2N 2N बस इतने हो गया उसके बाद में इसमें से minus करो 2N-1 factorial इसको भी expand कर दो कहां तक यहां तक करना है N प्लस 2 में से एक minus करो तो N प्लस 1 हो गया एक वापिस minus करो तो N हो गया फिर एक more minus करो गया तो N-1 हो गया और इस पर factorial लगा दीजी और यह value आएगी N-1 factorial upon में 2N-1 factorial equal to 3 upon में 5 यह वाली value इस value से cancel out और यह N इस N से cancel out बस हो गया और यह factorial इस से cancel out यह value आपकी यहां से मिल जाएगी यानि जो remaining value है यह 2 इसके साथ multiply होगा या फिर है नहीं हो यह 2 into 2N plus 1 यह तो उपर value और निच्चे वाली value आपकी रहेगी इन दोनों का multiply गरवा दूँ तो N square plus N plus 2N plus 2 equal to 3 upon में 5 इसको मैं पहले इसको 5 को multiply गरहूँ इसके साथ में तो आपकी value आएगी 10 into 2N plus 1 upon में यह value आ गई N square और प्लस में 3N plus में 2 equal to 3 upon 3 आदा है ठीक है यह यह तो इदर multiply करवाद हो और इसको मैं इसके साथ multiply करवाद हूँ ताक की value आएगी 20N plus में 10 equal to 3N square plus में 9N plus में 6 यह value आगगी इसको मैं इदर लेके minus करूँ ताक की value आगई 3N square plus यह वाली value इसमें से minus होगी तो 9N में से minus 20 minus का 11N और यह इसमें से minus होगा तो minus का 4 equal to 0 यह value आपकी यहां से आ जाएगी ठीक है ठीक होगी अब देखो अब आपको product होची है कितना minus का 12 ठीक है ना इस 3 और 4 का multiply और समझें आपको minus का 11 तो इस से value आपको बतानी है तो इस से value तो करतो देखो आजएगा यहां से कि 3N square minus का 12N plus 1N देखो minus 12 में से 1N जाएगा तो 11 भचेगा और यह minus का 4 equal to 0 ठीक है ना यहां से 3N को common निकाल दो तो N minus 4 और यहां से plus 1 को common निकाल दो तो N minus 4 equal to 0 यहां से और यहां से common आपका आएगा N minus 4 तो remaining value 3N plus 1 equal to 0 इसको मैं 0 की equal put कर दो तो N की value 4 आगे इसको मैं 0 की equal put कर दो तो minus 1 by 3 N की value आजाएगी यह case तो possible नहीं है तो N की value क्या आजाएगी आपकी 4 वो कैसे नहीं है क्यों N में belong capital N में belong नहीं करती है ठीक है करते हैं डिसकस next question question number आपका ठीक है ना यह 6 था ना 6 के अंदर 4 था ठीक है नेक्स क्यूशन देखिए क्योशन नमबर 7 नोड़ामन आप कर लेना और वीडियो को भी आप स्किप करते रहनों देखिए next question आपका question number 7 7 में क्या गिवन आपको आपको गिवन है 2 N P 3 equal to 100 N P 2 यह value गिवन आपको ठीक है तो N की value find out कर ली है तो सबसे पहले में इसको लिख सकता हूं क्या कि 2 N factorial upon में 2 N minus 3 factorial दोनों को minus equal to 100 इसको में solve करों तो N factorial upon में N minus 2 factorial यह एगा इस 2 N को 2 N minus 3 तक expand कर दों तो 2 N into 2 N minus 1 into 2 N minus 2 into 2 N minus 3 factorial प्रेक्टोरियल अपॉन में 2 N minus 3 factorial यह value और equal to में जो value उसको में और expand कर दों तापकि जो value आजाएगी वह आजाएगी देखो क्या देखिए रहांसर यह तो 100 हो गया इंटू N factorial को यहां तक expand कर दा है तो N into N minus 1 into N minus 2 factorial अपॉन में N minus 2 factorial यह वाली value तो इससे cancel out और यह वाली value इससे cancel out इतना दो आप समझ गया होंगे और यह N इससे cancel out अब देखो जान से यह 2 और यह 2 यहां से common निकाल दों तो बाहर आएगा 2 तो 4 हो गया और यह 2 N minus 1 into यहां से 2 common आएगा तो N minus 1 equal to 100 into N minus 1 इस N minus 1 से N minus 1 cancel out 4 को में 2 से multiply कर दों तो 8 N minus 4 equal to 100 यह value यह इदर आके minus होगा तो 8 N equal to देखो इदर आके minus होगा तो 96 104 होगा यह प्लस होगा न 1 0 4 N equal to 104 upon में 8 अब इसको में इससे cancel out कर दों तो 1 और यह 3 यान की value कितनी आगी 13 आ रही है यह आपका इस question का answer करते हैं डिसकस next question को question number आपका 8 के बारे में ठीक है देखी question number 8 में आपको given condition क्या है वो देखी आपको यह condition given है कि P N,6 equal to 3 P N,5 यह अब देखो मैंने आपको एक चीज़ बतायती है introduction थोड़ा सा बंग discuss किया था कि P of N,R को मैं लिख सकता हूँ N,P,R यह लिख सकता हूँ न ठीक है न तो यह तो N की value यह R की value अब मैं इसको forward बनाओ तापकि value आएगी N,P6 equal to 3 into N,P5 यह लिख सकता हूँ N factorial upon में N minus 6 factorial equal to 3 into N factorial upon में N minus 5 factorial यह तो होगा इस N,C,N cancel out और N minus 6 को आप expand करोगे तो N minus 7 आएगा माइनस कम करोगे तो और N minus 5 को आप expand करोगे तो N minus 6 यहां पर आएगा ठीक है न इसमें से एक कम करते माइनस 6 आजाएगा तो आपकी value आएगी 1 upon में N minus 6 factorial equal to 3 into 1 upon में N minus देखो यह विजो value आपकी आएगी तो N minus 5 N minus 5 इसमें से एक कम कर दो N minus 6 factorial आपका हो जाएगा यह वाली value इस value से cancel out यह 3 यानि N minus 5 इधर multiply होगा तो N minus 5 और equal to भी कितना है 3 तो N की value 3 plus 5 equal to कितना आजाएगा 8 आजाएगा यह आपका इस question का answer हो जाएगा ठीक है समझ रहे होंगे आप करते हैं discuss next question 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 number आपका 9 इवारे में तो आप वीडियो को pause करके इसको नोडाउन कर लीजी और discuss करते हैं 9 question दो देखिए क्योंस नोड नाइट में आपको given है कि 2 P N,3 equal to P N plus 1 और यह 3 यह आपको given है ठीक है देखिए दान से इसको मैं solve करूँ तो यह 2 N P,3 equal to N plus 1 P,3 यह आएगा इसको मैं आगे solve करूँ तो 3 और यह वेलियो आजाएगी आपकी N factorial upon में N minus 3 factorial equal to N plus 1 factorial upon में N plus 1 minus 3 यह वेलियो आगी ठीक है अब देखो यह तो 2 यह N factorial Semi इसमें से आप एक कम करोगे तो यह वेलियो आएगी minus N minus 4 तो इसको तो रहने तो अब मैं इसको expand कर दो तो N plus 1 into में N, N plus 1 इसमें से एक कम करोगे तो N factorial upon यह कितने वेलियो आगी आपकी N 1 minus 3 कितना minus 2 अब मैं इसको expand करों तो N minus 2 into N minus 3 एक कम करोगे तो N minus 3 आएगा N minus 3 से N minus 3 cancel out N factorial से N factorial cancel out आपकी वेलियो यह तो इदर multiply तो 2 के साथ कौन multiply N minus 2 multiply और यह N plus 1 आ जाएगा तो N minus N कितना आपका N और यह वाली वेलियो कितने आगी आपकी फाइप लिए यह हो जाएगा आपको क्योसर नमबर करते हैं डिसक्स नेक्स क्योसर नमबर 10 के बारे में तो आप वीडियो को पोज कीजिए और इसको नोडाम कर लेजिए क्योसर नमबर 9 को देखिए आप देखिए क्योसर नमबर आपका 9 नहीं है 10 देखते हैं 9 complete है आपका 10 देखो find the r r की variable find out करनी है किसमें 5 4,5 p 4,r equal to 6 p 5,r minus 1 और r greater than 1 equal to 1 यह आपको गिवान है तो देखते हैं इसकी variable find out करें तो सबसे पहले तो इसको लिख सकता हूँ मैं 5 into 4 p r लिख सकते हैं equal to इसको मैं लिख सकता हूँ 6 into 5 p r minus 1 यह लिख सकते हैं अब मैं formula apply करता हूँ तो 5 into 4 factorial upon में 4 minus r factorial 4 minus r factorial equal to 6 into 5 factorial upon में 5 minus r यह minus से multiply करोगे तो plus बना गया ठीक हैं और इस पर क्या लगा दो मैं factorial लगा देता हूँ अब इसको मैं लिख सकता हूँ 5 into 4 factorial upon में 4 minus इसमें से आप एक कम करोगे तो 4 में से 3 आ जाएगा यहां पर तो इसको तो करेंने सकते हैं उसको देखते हैं इकवल टू यह 6 into 5 factorial को 5 into 4 factorial इसको मैं expand करों तो तो यह तो value आएगी ना यह 5 6 minus यह आएगी क्याएगी 6 minus r factorial इसमें से 1 कम करोगे 1 को आप कम करोगे तो यह तो आएगा 6 minus r और 6 minus r minus 1 तो यह कितना आपको 5 minus आए वाफिस आप करोगे 6 minus r minus का 2 factorial तो 6 minus 2 कितना आपका 4 तो यह 4 आजाएगा तो इस 6 minus r factorial को मैं क्या लिख सकता हूँ यह लिख सकता हूँ क्या 6 minus r और इसमें से 1 कम करोगे तो 5 minus r और इसमें से 1 कम और करोगे तो 4 minus r factorial यह value आगी यहां से मैंने direct switch किया है पहले लिख दिया आप देख देना उसको यह वाली value इस value से cancel out यह 4 इस 4 से cancel out अब जो value आएगी उसको देखो इधर तो 5 only remaining और यह इसके साथ multiply हो के लिखों में तो आपकी value आएगी 30 minus का 6 r minus का 5 r plus का r square equal to 30 यह value आगी ठीक है ना देखो 5 से 5 पी cancel out कर दो ना यह लो तो यह value पितनी आगी आपकी 6 आगी इसको मैं अठाई देता हूँ अब आपकी value देखो कितनी यहां से तो r square और यह वाली value minus का 11 r और यह वाली value 30 है और वो इधर से आएगा तो यह value आएगी आपकी minus का 20 plus का 24 प्लस का 24 चीक है यह r square इन डौनों का multiply 30 यह इधर आगे minus होगा तो minus का 24 equal to 0 यह value आपकी आजाई अब देखो इसके factorize गरों तो r square minus 8 r minus का 3 r plus 24 equal to 0 लिख सकता हूँ इन डौनों का 8 गरों तो minus का 11 आ रही आएगा दौनों का multiply गरों की तो plus का 24 यहाँ से common आ रहा आपका common निकाल दो तो r minus 8 और minus 3 को में common निकाल दो तो r minus 8 equal to 0 यहाँ से मेरी सकता हूँ r minus 8 common आएगा तो remaining value r minus 3 equal to 0 इस वाले factor को आप 0 की equal गरोगे तो r की value 8 होगे या फिर इसको आप 0 की equal गरोगे तो r minus 3 equal to 0 तो r की value कितनी आगे 3 एक value यह मिली है और एक value यह मिली अब यह possible नहीं है यह possible क्यों नहीं है क्योंकि यहाँ पर n की value देखो कितनी है n की value हमेशा इस r से बड़ी ही होनी चाहिए या फिर equal to हो सकती है कि कम नहीं हो सकता है उस वज़े से यह r की value आपकी क्या है आपका पॉसिबल नहीं है यह बड़ी वेलिव आगी 4 और 5 से यह वाली वेलिव इस 4 और 5 से कम ही होना चाहिए तो यह एट जादा गया पॉसिबल वेलिव आपकी कितनी हो गई 3 हो जाएगी और इस आंसर देखते है ठीक है आपका 3 option है तो यह आपका question number 10 complete है ठीक है और next question question number 11 अपर next video के अंदर discuss करेंगी आज की लिए इतना ही thank you so much